बसकार दोस्तों, welcome to my channel, मेरे नाम शिबिन, मैं आज इस video tutorial में आप लोग को दिखाएंगे, Excel sheet से किस तरीका से bulk uploading आप लोगा software में करेंगे, यानि ताउसन सोफ प्रोड़क्ट वन ताइम आपने अप्लोड़ कर सकता, इसके लिए मैंने Excel sheet तर तैयार किया हुआ है, में किस तरीका से ताइयर करेंगे, वो भी दिखाएंगे आपको, यह जो billing software, RyanDuck POS billing software का home screen इस तरीका से आपको दिखाएंगे देते हैं, इसमें आपने ऊपर देखो, उधर जाएंगे, इसमें आपने ऊपर देखो, उधर जाएंगे, इसमें आपने क्लिक कर दो, ब्रोडवर नइम सब क्यांटेड़ यह आपका जाएंगे नीचे में जित्रा भी आपको प्रोड़क्ट दिखा जाएंगे इसका जीद्ध आपने द्रेख नीम है सब कातेगरी आईडी है और एक्चेसन कोड है और पार्ट नम्बर डिस्कृप्शन है सब ब्लांक डाल दो नो प्रब्लम और पर्चेस राइट है सेल राइट जो है और डिसकाउंड है और सीजीस्टी के कितना प्रसंड़ेज है और सफ वगेरा वो डाल दो और रियोडर पो प्रोडक्त में और एक्सिस्टिंग बार्कोड है वो ही स्कान करके इदर डाल सकते हैं और पर्चेस यूनित और सेल यूनित इदर आपने डाल सकता है इस तरीके से डालने के बाद देखो यह पूरा फिल होगे जेखो वेरी ब्यूरी करके कोई भी एम्टी मत छोड़ो अब अपना सोफ्ट्यूर में जाए बिलिंग सोफ्ट्यूर में दुबार जाए इंपोर्ट एक्सपोर्ट उसका पहले मैं एक चीज आपको दिखा जेता हूं तो स्टोक में जाए आपने स्टोकिन रुपोर्ट जो भी है पूरा काली है इसमें कोई भी एक प्रोड़क्त ह जो हें पूरहए नहीं है ठिक नहीं ओधिए यह पे इसमें बव करते है इंपोर्ट करना आपने क्लिक कर दिजियिए और आपने कंसे युक्त करिक न natuurlijk करना साँ है ठाहि नहीं सुट्रा इदर से बटन बलके बटन है, आप इसमें एक बार क्लिक कर दीजिए, एक थोड़ा से टाइम लगेगा, मतलब ओ अपलोड ओने में, देखो इस तरीक से बेरी निसली ये सेव हो गया, सेव सक्सेस्फुली करके लिखे आ गया, आपने इसमें ओके कर दीजिए, बेरी सिंपल करदेंस, आपने सेव कर देए सारे चीजव, और आपने सीव अधर जाहिये, आपने क्लोस कर दीजिए, और अभी दूबार जाहिये आपन पेज 2 में जाए अपने उदर भी आगया देखो और पेज 3 में जाए देखो इदर भी आगया देखो 165 फॉर्थ पेज देखो 209 जो जितना भी प्रोड़क्त सारे इदर आ चुका है तो इस तरीके से आपने अपना प्रोड़क्त को बल्क अप्लोडिंग इतना सिंपल सा तरीके से इसमें कर सकता है तांक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो तैंक यू बाइबाए